हाई अव्रीवन विल्कम और विल्कम बैक तो मैं चैनल मैं हूशाली नी तो कैसे हो आप सब आप सब अच्छे होगे मैं भी अच्छी हूँ तो आज मैं जिस पर रियाक्ट करने वाली हूँ वो कुछ डिफरेंट होने वाला है अर्विन अरोरा जी है जो की मोटिवेशनल सौट वीडियो लाते हैं तो उसमें आज मैं रियाक्ट करने वाली हूँ इंडिया में तीन ब्लेड का पंखा होता है बट यूवसे में पाच ब्लेड का क्यों होता है तो आज हम लोग इनकी ये वीडियो देखेंगे कि क्यों होता है तो चलिए देखते हैं और देखने से पहले अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पर फोलो ने किया तो जल्दी जल्दी चाहिए और फोलो किजे तो प्लेज सब्सक्राइब मैं चानल तो चलिए देखते हैं ये वीडियो कैसी होने वाली है Let's get started इसलिए एसी की हवा को रूम में चारो तरफ फैलाने के लिए भारी चार या पांच व्लेट के पंखे लगते हैं जो की धीमे चलते हुए इस काम को आसानी से कर देते हैं लेकिन इंडिया में ज़्यादा तर लोग एसी अफोर नहीं कर सकते और यहाँ पर कमरे भी छोटे होते हैं इसी वज़े से जादा हवा फैकने वाले हलके पंखे चाहिए इसलिए यहाँ पर तीन ब्लेट के पंखे इस्तमाल किये जाते हैं गाईस क्या आपको इसके पहले तक इन्फोरमेशन पता थी और अकर नहीं पता थी तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे में वीडियो के लिए शेयर सब्सक्राइब और लाइक मिलता है अगली वीडियो में तो आपने देखा कि अमेरिका में पांच ब्लेट की पंखे क्यों यूज किये जाते हैं अमेरिका में ज्यादा तर लोगों के घर में एसी है और बड़े बड़े कम्रे होते हैं तो पांच ब्लेट के पंखे इसलिए होते हैं क्यों कि पांच ब्लेट के पंखे मतलब सारे एसी के हाववा को पूरा कभर कर सके तो कैसी लगी आपको यह इंट्रेस्टिंग वीडियो और यह सब भी जाना जरूरी है लाइफ में तो मुझे तो अच्छी लगी आपको कैसी लगी मुझे यह जरूर बता देना कमेंट करक इस अन्युक्त पता चली जाएगा आप सब के किताब आपको पसंद आया व्यूस से तो आप सब किताब पसंद किए अगर जादा आप सब को पसंद आया ज़रूर बताना मैं नेक्स्ट और भी वीडियो लाँग यह एसी आण अच्छी लगी तो लाइक कर देना मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जो बगाँ में दो लाइक और उसे जरो प्रस कर देना और मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में कीप वाचिंग कीप सब वाचिंग चलना बाबाई